Hello friends, welcome to A twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पटियाला लोकोमोटिव वर्क्स पटियाला की न्यू Recruitment Notification के ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स, पटियाला रेल इंजन कारखाना द्वारा जो नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी की गई है ये आपको मिल जाएगी इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर। साथ में फ्रेंड्स आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर जाकर भी चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स बात करेंगे इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है, SUBSCRIBE करें, शेयर करें, LIKE करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, 14 अक्टूबर 2022 को जारी हुआ है। 17 अक्टूबर से आपके फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं, 16 नवंबर तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। पटियाला रेल इंजन कारखाना जो कि फ्रेंड्स अप्रेंटिसशिप पोस्ट के लिए आपसे यहाँ पर नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं। PLW की ऑफिशियल वेबसाइट से आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसमें फ्रेंड्स यहाँ पर जो एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको ट्रेड मिल जाएंगे। तो टोटल 5 ट्रेड आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आपकी दो सौ पचानवे सीट्स आपके यहाँ पर रहती हैं अप्रेंटिसशिप के लिए। इसमें फ्रेंड्स आपका यहाँ पर देखिए जो एलिजिबिलिटी कंडीशंस है इसमें आपका टेंथ पास होना जरूरी है। इलेक्ट्रीशियन में टेंथ आपके विज्ञान व गणित विषय के साथ, और मैकेनिकल डीजल में टेंथ आपका ओनली टेंथ आप पास आउट है फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ, और मशीनिस्ट और फीटर में टेंथ जिसमें आपका विज्ञान व गणित सब्जेक्ट के साथ होना चाहिए, और वेल्डर में आठवीं क्लास पास आउट होना जरूरी है। इसके साथ साथ फ्रेंड्स आपके पास यहाँ पर आईटीआई भी होनी चाहिए, जो कि इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में, मैकेनिक डीजल ट्रेड में, मशीनिस्ट में, फीटर में और वेल्डर में, तभी आप इसमें एप्लीकेबल होंगे अप्लाई करने के लिए। तो टेंथ प्लस आईटीआई या आठवीं प्लस आईटीआई आपका होना जरूरी रहेगा। आयु सीमा इकतीस दस दो हज़ार बाईस को काउंट होगी, जिसमें फ्रेंड्स अगर आप यहां पर अप्लाई करते हैं वेल्डर ट्रेड के लिए तो पंद्रह से बाईस साल, बाकी अदर पोस्ट के लिए पंद्रह से चौबीस साल आपका एज क्राइटेरिया रहेगा। ये एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं जो कि आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाकर भी चेक कर सकते हैं। बात करते हैं अब इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो ये फ्रेंड्स इसका पोर्टल है जहां से आपको यहां पर देखिए रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के लिए कुछ बेसिक जानकारी आपको यहाँ पर फिल करनी है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आप यहाँ पर एंटर करेंगे लॉगिन नेम। तो आप यहाँ पर लॉगिन आईडी एक अपनी जो है वो बना सकते हैं। तो आप यहाँ पर फ्रेंड्स लॉगिन आईडी बना लेंगे। इसके बाद आपको फ्रेंड्स नीचे देना होगा नाम। तो फ्रेंड्स आपका जो भी नाम है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर सिटी मेंशन करना है, आपका मोबाइल नंबर और आपकी मेल आईडी आप यहाँ पर एंटर करेंगे। ये ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, जो भी मोबाइल नंबर और जो भी मेल आईडी आप यहाँ पर एंटर करते हैं ये फ्रेंड्स आपकी एक्टिव एंड वैलिड होनी चाहिए। इसके बाद ही आप यहाँ पर सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। मैं अभी सिर्फ सैंपल के तौर पर डाटा आपको एंटर करके दिखा रहा हूँ। आप यहाँ पर जो सेव वाला ऑप्शन है यहाँ पर डाटा को एंटर करने के बाद इस डाटा को सेव करके रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लेंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद आप क्लिक here to login वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आने के बाद फ्रेंड्स नीचे आपको देखिए आपको ऑप्शन दिया गया है कि जो 16/11/2022 है तब तक आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं और 23/11 तक आप फीस डिपॉजिट कर सकते हैं अगर आपकी फीस यहाँ पर लगती है उस कंडीशन में। यूजर नेम फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देना है, जो यूजर नेम आपने क्रिएट किया है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद आपको देना है पासवर्ड। पासवर्ड कहाँ पर आएगा तो आपके मोबाइल नंबर पर और आपकी मेल आईडी पर आपको पासवर्ड आ जाता है, तो पासवर्ड आप यहाँ पर डालेंगे और उसके बाद गो वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जब आप ऑप्शन आपके सामने यहाँ पर आ जाता है जिसमें आप डैशबोर्ड पर लॉगिन हो जाएंगे, नीचे सर्च का ऑप्शन है तो अपने रजिस्ट्रेशन नंबर या मेल आईडी के साथ अपने एप्लीकेशन फॉर्म को आप सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको क्लिक here का यहाँ पर ऑप्शन मिलता है, जहां से आप अप्लाई करने के लिए इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपके सामने देखिए जो आपका फॉर्म है ये स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर आपको फॉर्म फिल करना है तो आप सबसे पहले नाम की एंट्री करेंगे, तो यहाँ पर first name, middle name and last name आप यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देना होगा आपका फादर नेम, तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर फादर नेम की एंट्री करेंगे तो first name, middle name and last name आपको यहाँ पर एंटर करना है। आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे जेंडर, इसके बाद सेलेक्ट करेंगे कैटेगरी, तो मैं यहाँ पर ओबीसी से फॉर्म को फिल कर कर आपको दिखाऊंगा। इसके बाद है ट्रेड, तो आप इनमें से किस ट्रेड के लिए अप्लाई करना चाहते हैं वो ट्रेड आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद है आपका DOB means date of birth, तो आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो फ्रेंड्स आप इस कैलेंडर के माध्यम से सेलेक्ट कर लेंगे। 31/10 को ये काउंट होकर आ जाएगा। नीचे है क्वालिफिकेशन सेक्शन। क्वालिफिकेशन में फ्रेंड्स आपका 8वीं है या 10वीं है, और ये ध्यान रखिएगा जो भी पोस्ट के लिए आप आवेदन करते हैं उस पोस्ट की जो मैंडेटरी क्वालिफिकेशन है वो आपको सेलेक्ट करनी होगी। इसमें फ्रेंड्स जो मैट्रिकुलेशन है वो साइंस और मैथ के साथ आपकी है या नहीं है। इलेक्ट्रीशियन, मशीनिस्ट और फीटर ट्रेड के लिए आपका ये होना जरूरी है, तो आप यहाँ पर यस करेंगे। टेक्निकल क्वालिफिकेशन जो है आईटीआई वो आपका फीटर ट्रेड में या फिर जो भी ट्रेड से अप्लाई कर रहे हैं वो ट्रेड में होना जरूरी रहेगा। नीचे आपको पूछा गया है friends percentage of marks obtain in matriculation, मतलब 10वीं में आपके कितने परसेंटेज मार्क्स हैं वो आपको यहाँ पर देने होंगे, तो आप अपने नंबर्स देंगे। और आपके जो आईटीआई एग्जाम है इसमें आपकी कितनी परसेंटेज है वो आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। इसके बाद देखिए दोनों की आपकी जो आपकी परसेंटेज है उसका फ्रेंड्स एक एग्रेड परसेंटेज आ जाएगा, एवरेज परसेंटेज आ जाएगा, जिसके बेसिस पर आपका सिलेक्शन होगा, क्योंकि कोई भी एग्जाम यहाँ पर नहीं है। इसके बाद है फ्रेंड्स यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर, जो कि फ्रेंड्स आपका जो अप्रेंटिसशिप पोर्टल है इसका फ्रेंड्स आपका रजिस्ट्रेशन नंबर क्या है वो आपको देना होगा। अगर आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पर नहीं है तो रजिस्ट्रेशन करने का जो फ्रेंड्स वीडियो है वो आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे तो हमारी वेबसाइट जो है Jobrasta डॉट कॉम उस पर आपको वीडियो मिल जाएगा, तो वहां पर जाकर आप वीडियो चेक कर सकते हैं या फिर यूट्यूब पर भी सर्च करेंगे तो आपको हमारा वीडियो मिल जाएगा। या फ्रेंड्स आप यहाँ पर जब देखिए जो लॉगिन सेक्शन है यहाँ से आप लॉगिन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करने के लिए भी आपको लिंक मिलता है कैंडिडेट के तौर पर, तो आप यहाँ पर आईटीआई स्टूडेंट है वो आप सेलेक्ट करेंगे, आपका आईटीआई का रोल नंबर आप देंगे। इसके बाद आपकी जो बेसिक जानकारी है ये फिल करने के बाद आप यहाँ से सबमिट करेंगे। उसके बाद फ्रेंड जब आप लॉगिन करते हैं तो लॉगिन करने के बाद आपकी जो भी बेसिक जानकारी है वो फिल करेंगे और जब प्रोफाइल कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा। फॉर्म का वीडियो जो है रजिस्ट्रेशन फॉर्म का वीडियो वो पहले से ही अपलोडेड है, तो आप Jobrasta डॉट कॉम पर जाकर चेक कर सकते हैं। तो आपको वो नंबर देना है। अगर आप एम्प्लॉयमेंट जो एक्सचेंज है, आपका रोजगार कार्यालय है, उसमें अगर रजिस्टर है तो आप उसमें जानकारी दे सकते हैं, नहीं तो आप ब्लैंक छोड़ेंगे। इसके बाद है आपका एड्रेस, तो यहाँ पर है सबसे पहले पोस्टल एड्रेस, तो आपका फ्रेंड्स जो भी पूरा एड्रेस है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका विलेज, टाउन या सिटी कौन सा है, आपकी तहसील क्या है, आपका फ्रेंड्स सिटी या डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, आपका पिन कोड क्या है, ये आपको यहाँ पर देना होगा। नीचे है आपका कॉन्टैक्ट नंबर और आपकी मेल आईडी। तो फ्रेंड्स आप अपना मोबाइल नंबर दे सकते हैं, आपकी मेल आईडी आप यहाँ पर एंटर करेंगे। तो ये फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एंटर कर देनी है। इसके बाद नीचे है कोई भी परमानेंट आइडेंटिफिकेशन मार्क, जैसे कोई कट का निशान है, कोई मोल है, कोई बर्न का निशान है, तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर उसकी जानकारी दे सकते हैं। नहीं है तो फ्रेंड्स आप जो है नो मार्क की एंट्री भी कर पाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे देखिए आपको ऑप्शन मिलता है पीएच कैंडिडेट का। अगर आप पीएच कैंडिडेट है तो यस कर सकते हैं। टाइप ऑफ डिसेबिलिटी आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं है तो आप नो कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आप यहाँ पर बिलोंग करते हैं आर्मी, एयरफोर्स, नेवी या फ्रेंड्स चाइल्ड हैं आप डिजीज या डिसेबल एक्स सर्विसमैन के या सर्विंग ऑफिसर या जवान है तो आप इनमें ऑप्शन को सेलेक्ट कीजिए, नहीं तो नन ऑफ the above कर दीजिए। इसके बाद आप यहाँ से डिक्लेयर करेंगे, फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर को अपलोड करेंगे जेपीजी फॉर्मेट में और उसके बाद इस कैप्चा कोड को फिल करने के बाद आप इस डाटा को यहाँ से सबमिट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको फ्रेंड्स आपका जो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा, जिसे आप यहाँ पर नोट डाउन कर सकते हैं या फिर बाद में आप अपनी यहाँ पर लॉगिन आईडी के साथ आप लॉगिन करेंगे तो भी आपको ये ऑप्शन मिलेगा। आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर या मेल आईडी के साथ आप यहाँ पर डाटा को शो कर सकते हैं कि आपने कौन सा एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया है और उसके बाद ही फ्रेंड्स आपका जो पेमेंट लिंक है वो आपका यहाँ पर ओपन होगा। तो पेमेंट लिंक के लिए आपको वेट करना होगा। आफ्टर टू वर्किंग डेज आप फ्रेंड्स पेमेंट कर पाएंगे और पेमेंट आप किसी भी बैंक के credit card, debit card, net banking से कर सकते हैं। अब पेमेंट कितना लगने वाला है, पेमेंट कितना रहेगा उसकी जानकारी आपको नोटिफिकेशन में साथ में वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर मिल जाती है। तो हंड्रेड रुपीज फीस आपको देनी होगी जनरल ओबीसी कैंडिडेट को। अब इसमें भी फ्रेंड्स अगर आप महिला उम्मीदवार हैं किसी भी कैटेगरी की या एस सी एस टी कैंडिडेट है या शारीरिक रूप से विकलांग कैंडिडेट है तो आपको कोई भी फीस पे करने की जरूरत नहीं है। आप डायरेक्टली आपका फॉर्म जो है फाइनल सबमिट हो जाता है। इसके बाद फ्रेंड्स जब दो वर्किंग डेज के बाद अगर आपका यहाँ पर पेमेंट कंफर्म हो जाएगा या फ्रेंड्स आपका यहाँ पर देखिए जो फॉर्म है वो फ्रेंड्स अगर आपकी फीस नहीं लगती है तो डायरेक्टली आपका फॉर्म यहाँ पर कंप्लीट माना जाता है। तो आप रजिस्ट्रेशन नंबर जब आप यहाँ पर एंटर करेंगे उसके बाद फ्रेंड्स आप व्यू या प्रिंट फॉर्म यहाँ से कर सकते हैं। तो आप क्लिक here पर क्लिक करेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स आपके एप्लीकेशन फॉर्म या रजिस्ट्रेशन फॉर्म को आप यहाँ पर प्रिंट कर कर अपने पास रख सकते हैं फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस वीडियो हमने बात की कैसे आप यहाँ पर पीएलडब्ल्यू का official online form apprenticeship post का अप्लाई कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में मैंने आपको सारी जानकारी प्रोवाइड कर दी है। बाकी की जानकारी आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर देखने को मिल जाती है। तो फ्रेंड्स अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.